हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी फिंगर्स काफी थिक हैं। सभी फिंगर्स के ऊपर कुछ सीधी खड़ी रेखाएं भी नजर आ रही हैं। यहां से आप चेक कर सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस को, जो दर्शाती है कि ऐसे नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफी अच्छा रहता है। साथ ही साथ आपको कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं लगभग इनकी सभी फिंगर्स के लोअर फैलेंजेस के ऊपर नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना दर्शाता है कि नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। अगर हम फिंगर्स के बीच में बनने वाले गैप्स को देखें तो आप यहां पर देख सकते हैं इन एरियाज में आपको बिल्कुल भी गैप्स नजर नहीं आ रहे होंगे। इस तरह से सटी हुई फिंगर्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मनी मैनेजमेंट काफी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं और धन को किस तरह से खर्च करना है, किस तरह से इन्वेस्ट करना है, इन चीजों को भली भांति सीख जाते हैं। अगर हम बात करें फिंगर्स की लंबाई की तो यहां पर आप देखेंगे इनकी शनि फिंगर बहुत अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी हार्ड वर्किंग नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति अनुशासन प्रिय होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी तरक्की पाने में कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर को देखें तो आप यहां पर देखेंगे सूर्य फिंगर लंबाई में इनकी इंडेक्स फिंगर के मुकाबले ज्यादा लंबी नजर आ रही है। यहां से आप देख सकते हैं इस फिंगर की लेंथ को, इनकी जो इंडेक्स फिंगर है वो यहीं तक पहुंच पा रही है, जबकि सूर्य फिंगर काफी अधिक लंबाई में है, जिस वजह से नेटिव का सोशल सर्कल काफी अच्छा रहता है। ये लोगों की सूर्य फिंगर अधिक लंबी होती है। ऐसे व्यक्ति काफी क्रिएटिव माइंडेड होते हैं, काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी इनके भीतर रहती हैं। इस फिंगर का ज्यादा लंबाई में होना नेटिव को रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ये लोग रिस्क ले बैठते हैं और कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में भी अपने धन को इन्वेस्ट कर सकते हैं। आगे बात करते हैं इनकी इंडेक्स फिंगर की। तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो इंडेक्स फिंगर है थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, जिस वजह से लीडरशिप क्वालिटीज में थोड़ी कमी रह सकती है। और यहाँ से इनका जो बृहस्पति माउंट का एरिया वो भी हल्का सा लो सेट होता हुआ, फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में भी थोड़ी कमी ऐसे व्यक्ति को जीवन में महसूस हो सकती है। ओवरऑल यह फिंगर काफी थिक है, बिल्कुल स्ट्रेट है, जिस वजह से नेटिव स्पिरिचुअल माइंडेड रहता है, धार्मिक नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर मैं इनकी मरकरी फिंगर को देखें तो आप यहां पर देखेंगे मरकरी फिंगर बिल्कुल सीधी है। यहां पर मरकरी फिंगर की जो लंबाई है सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुंचती हुई, जिस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर रहते हैं। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी स्ट्रांग देखा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहां पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका सूर्य पर्वत और शनि पर्वत काफी हाई सेट हैं और मरकरी यहां पर मीडियम सेट नजर आ रहा है, जबकि इनका जो बृहस्पति माउंट है हल्का सा लो सेट होता हुआ। ओवरऑल बृहस्पति सिर्फ लो सेट है। अगर हम इस माउंट की फॉर्मेशन को देखते हैं तो यह एरिया आपको काफी उठा हुआ भी नजर आएगा। यहां पर जो नेगेटिव चिन्ह है वो इस तरह का तिल का सिंबल, यहां पर तिल का चिन्ह होना थोड़े से नेगेटिव रिजल्ट देता है। नेटिव को शिक्षा के मामले में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में भी ऐसे व्यक्ति को कमी महसूस होती है। कई बार ऐसे नेटिव को घर से दूर भी रहना पड़ता है। कई बार अपनी स्टडीज के सिलसिले में या अपने काम के सिलसिले में घर से दूर रहने की संभावनाएं इस तरह का तिल का चिन्ह व्यक्ति को दे सकता है। ओवरऑल अगर हम देखें तो यह एरिया उठा हुआ है, जिस वजह से नेटिव की नॉलेज अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड रहते हैं। अगर हम शनि पर्वत की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे शनि का एरिया हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है। शनि माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को जीवन में अधिक मेहनत करनी पड़ती है। काफी मेहनती ऐसे व्यक्ति होते हैं, लेकिन साथ ही साथ हार्डवर्क इनके जीवन में बढ़ जाता है। अगर हम शनि रेखा की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे यहां से शुरू होती हुई शनि रेखा इनके हाथ में कुछ इस तरह से सीधा इस एरिया तक पहुंचती हुई। एक लंबी शनि रेखा का होना नेटिव को लाइफ में लकी बनाता है, लेकिन उसके साथ साथ अगर यह रेखा कट रही हो, जैसे आप देख सकते हैं इन एरियाज में इस रेखा को काफी सारी स्ट्रेस लाइंस काटती हुई भी नजर आ रही हैं, जो मिडिल एज में काफी संघर्ष को दर्शाती हैं। लगभग 50 की एज तक काफी सारे अप्स एंड डाउन्स ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में देखता है, लेकिन उसके आगे आगे यह रेखा अगर अच्छी नजर आए तो ओल्ड एज में ऐसे व्यक्ति की इनकम अच्छी रहती है, ऐसा व्यक्ति कंफर्टेबल ओल्ड एज को एंजॉय कर पाता है। लेकिन लाइफ में मेहनत अधिक रहती है जब यह माउंट दब रहा हो और इस तरह से अगर रेखा के अंदर हमें कोई भी गैप नजर आता है तो वो भी नेटिव के जीवन में काफी सारे अप्स एंड डाउन्स लाता है। अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सूर्य माउंट का जो एरिया है हल्का सा दबता हुआ, जिससे यश में थोड़ी सी कमी ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में फेस करते हैं। ऐसे नेटिव दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, कितनी भी मदद कर लें, बदले में कोई इनाम, कोई रिवार्ड, कोई अप्रिसिएशन ऐसे नेटिव को नहीं मिल पाती अगर यह माउंट दब रहा हो। ओवरऑल लंबी सूर्य रेखा का अभाव है। कुछ इस तरह की हल्की सूर्य रेखाएं आपको यहाँ पर वेवी पैटर्न में नजर आएंगी, जिस वजह से ओल्ड एज में ऐसे व्यक्ति को काफी अच्छी पहचान समाज में मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अगर हम देखें इनके मरकरी माउंट को, तो आप यहां पर देखेंगे यह जो एरिया है उठा हुआ नजर आ रहा है। यहां पर भी एक हल्का सा तिल, जिस वजह से अगर ऐसे नेटिव जल्दबाजी में कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तब लाइफ में लॉस होने की संभावना बढ़ जाती है। ओवरऑल इनका मरकरी का जो एरिया है उभरा हुआ है। यहाँ पर आपको मरकरी रेखा भी नजर आएगी, जिस वजह से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफी बेहतर और काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे व्यक्ति के रहते हैं जिनके हाथ में ऐसी मरकरी रेखा हो और यह एरिया ऊपर की तरफ उठा हुआ नजर आए तो ऐसा व्यक्ति अपने अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से भी जीवन में अच्छा धन कमा पाने में कामयाब हो जाता है। अब बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट चलती हुई हमें नजर आ रही है और यह रेखा आगे बढ़कर एक विष्णु सिंबल में कन्वर्ट होती हुई भी नजर आएगी आपको। कुछ इस तरह से एक वी का सिंबल इस रेखा के लास्ट में बनता हुआ, ऐसा चिन्ह जिन लोगों की हथेली पर बनता है ऐसे व्यक्ति जीवन में अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। लेकिन अगर ऐसा चिन्ह जिनके हाथ पर हो, ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करे तब जीवन में बहुत सारी दिक्कतों का सामना भी ऐसे नेटिव को करना पड़ सकता है। जब यहाँ पर एक डाउनवर्ड ब्रांच नीचे मंगल की तरफ बढ़ती है तो यह नेटिव को थोड़ी अग्रेसिव नेचर भी देती है और आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन पर कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस यहाँ पर भी नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से कुछ इमोशनल सेटबैक्स नेटिव को जीवन में मिल सकते हैं। बात करते हैं इनकी माइंड लाइन की। आप देख सकते हैं कि जो माइंड लाइन है काफी झुकी हुई नजर आ रही है, नीचे की तरफ इस रेखा का डिप लेना नेटिव की ओवर थिंकिंग को दर्शाता है। यहाँ पर एक मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन होती हुई, लेकिन यह मनी ट्रायंगल इस एरिया में आकर थोड़ा सा खुला हुआ भी नजर आ रहा है, थोड़ा सा वीक होता नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव की इनकम तो अच्छी रहती है लेकिन खर्चे अधिक होने की वजह से धन का ठहराव थोड़ा कम ही रहता है। अगर हम देखें इस रेखा का नीचे की तरफ झुकना इंडिकेट करता है कि नेटिव की इमेजिनेशन करने की कैपेबिलिटी ज्यादा रहेगी, थोड़ी ओवर थिंकिंग होने की वजह से थोड़ा स्ट्रेस या तनाव भी ऐसे व्यक्ति को जीवन में परेशानी दे सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी लाइफ लाइन काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। लगभग इस एरिया तक इनकी लाइफ लाइन का पहुंचना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एज काफी अच्छी रहेगी। जिन लोगों की लाइफ लाइन अधिक लंबाई में होती है, ऐसे व्यक्ति लगभग 80 या इससे भी ज्यादा की जो एज है उसको एंजॉय कर पाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे लाइफ लाइन के साथ साथ बहुत ही बारीक कुछ ऐसी रेखाएं अंदर की तरफ भी आपको नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं को मंगल की रेखाएं कहते हैं और इन रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव प्रभाव देने वाला होता है। मंगल की रेखाएं यहाँ पर अगर मौजूद होती हैं तो ऐसे व्यक्ति की एनर्जी एंड स्टेमिना अधिक रहता है, लेकिन थोड़ा सा गुस्सा ऐसे व्यक्ति के भीतर अधिक हो सकता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव प्रॉपर्टी के मामले में भी अच्छा रहता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में भी कामयाब हो जाता है। अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको केतु एरिया के ऊपर कुछ इस हल्की रेखाओं से इस तरह से एक फिश का सिंबल बनता हुआ नजर आएगा। ऐसा चिन्ह अभी यहाँ पर थोड़ा सा यह अनकंप्लीट नजर आ रहा है। अगर यह आगे से इस तरह से और जुड़ जाता है और कंप्लीट बन जाता है तो ऐसे नेटिव इनहेरिटेंस के मामले में काफी लकी बन जाते हैं। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ पर कंप्लीट फिश का सिंबल हो, जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं करते हैं और जीवन में इन्हें कई बार अचानक धन लाभ होने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। अगर हम इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की बात करें, आप देख सकते हैं यह एरिया हल्का सा फ्लैट होता हुआ इस माउंट के ऊपर काफी सारी बारीक इस तरह की रेखाओं का होना नेटिव को फैमिली लाइफ में डिस्टर्बेंस दे सकता है। मैरिड लाइफ में ऐसे व्यक्ति को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ इंस्टेबिलिटी फैमिली लाइफ में रहने की संभावनाएं इस तरह की रेखाएं बढ़ा देती हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे इनका जो मून का एरिया है आपको यहां पर हल्का सा वीक होता नजर आएगा। इस एरिया से आपको यह माउंट हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा। मून माउंट का वीक होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को एंग्जाइटी की थोड़ी सी प्रॉब्लम, थोड़ा सा तनाव इस तरह का जो मून का एरिया है दे सकता है। ओवरऑल यहाँ पर इनका जो माउंट ऑफ जुपिटर यानी वीन शुक्र माउंट है वो थोड़ा सा वीक और चंद्र माउंट थोड़ा सा वीक होता हुआ, लेकिन यहाँ पर इनके गुरु पर्वत के ऊपर हमें एक तिल के अलावा एक रेखा भी नजर आ रही है। जो बारीक रेखा आप यहाँ पर देखेंगे, इस तरह की रेखा जिसे हम प्रोग्रेस की लाइन भी कहते हैं, इस तिल के होने के बावजूद भी अगर ऐसी रेखा इस एरिया के ऊपर मौजूद हो तो यह नेटिव को अच्छे प्रभाव देने में हेल्प करती है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर काफी अच्छी तरक्की कर पाने में इस रेखा की वजह से कामयाब हो जाते हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।